Good morning class. Previous class में हमने क्या डिस्कस किया था? स्किन केयर। आज हम क्या पढ़ेंगे? फुट केयर। सो हम स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट है फुट केयर, पैरों की देखभाल। फर्स्ट है इसमें डायबिटिक डायबिटिक व्यक्ति को नियमित रूप से अपने पैरों को धोना बेहतर होगा यदि सोने से पूर्व अपने पैरों को धोएं। मतलब फुट केयर, हमें पैरों की देखभाल क्यों करनी है? अगर पेशेंट को कोई घाव हो गया पैरों में तो वो जल्दी से नहीं ठीक हो पाएगा, इसलिए हमें पेशेंट को फुट केयर देनी होती है। तो डायबिटिक व्यक्ति को हमें क्या बोलना है, आप नियमित अनुसार अपने पैरों को धुला करें और अगर आप सोने से पहले अगर पैर को धुलेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। नेक्स्ट है डायबिटीज़ ग्रस्त व्यक्ति को अपने पैरों को गीले नहीं रखना चाहिए। मतलब डायबिटीज़ जिसको हुआ है उसको क्या कहना है कि आप अपने पैरों को गीले मत रखा करिए क्योंकि इससे इन्फेक्शन हो सकते हैं। नेक्स्ट है एंटीसेप्टिक पाउडर का प्रयोग करें। अगर कोई घाव कुछ हो गया है पेशेंट के पैर में तो उनको क्या बोलना है, आप एंटीसेप्टिक पाउडर का प्रयोग किया करिए। जैसे कैंडिड पाउडर होता है वो भी एक एंटीसेप्टिक पाउडर है। नेक्स्ट है डायबिटिक व्यक्ति को जूते मोजे पहनने चाहिए। मतलब डायबिटीज़ जिसको हुआ है उन्हें हमें क्या सलाह देनी है कि आप जूते और मोजे, आरामदायक वाले मोजे पहना करें। नेक्स्ट है नंगे पैर नहीं चलना चाहिए। मतलब पेशेंट को बोलना है आप नंगे पैर नहीं चले वरना आपको चोट लग सकती है। नेक्स्ट है डायबिटिक को व्यायाम कराना चाहिए। मतलब डायबिटिक पेशेंट को हमें क्या बोलना है, आप पैरों के व्यायाम कर सकते हैं। नेक्स्ट है डायबिटीज़ को, डायबिटिक को अपने पैरों में सूजन आदि पाए जाने पर पैर विशेषज्ञ में संपर्क करना चाहिए। मतलब कोई भी डायबिटीज़ पेशेंट है उसके पैरों में सूजन या लालपन आ गया तो क्या कहना है, आप किसी डॉक्टर से सलाह लें, पैर विशेषज्ञ से संपर्क करें। नेक्स्ट हम क्या पढ़ते हैं, डायबिटीज़ में रक्त शर्करा तथा मूत्र परीक्षण। मतलब डायबिटीज़ में ब्लड शुगर टेस्ट और यूरिन टेस्ट करवाना चाहिए। तो फर्स्ट है इसमें testing of blood sugar. Blood sugar का टेस्ट कैसे कर सकते हैं हम, क्यों करते हैं हम ब्लड शुगर टेस्ट? डायबिटीज़ पर नियंत्रण रखने हेतु तो ब्लड शुगर की लगातार जांच करते रहना ज़रूरी है। मतलब जो ब्लड शुगर है उस पर नियंत्रण रखने के लिए हमें लगातार जांच करते रहना ज़रूरी होता है। ग्लूकोमीटर या लैब में जाकर रोगी अपना टेस्ट करवा सकता है। मतलब ग्लूकोमीटर अगर पेशेंट के पास है तो वो उससे कर सकता है और लैब में जाकर भी रोगी अपना टेस्ट करवा सकता है। ग्लूकोमीटर क्या होता है, एक टाइप का इंस्ट्रूमेंट होता है जिनसे हम ब्लड शुगर टेस्ट कर सकते हैं। इसका वीडियो हम आपको सेंड कर देंगे, आप देख लीजिएगा।
नेक्स्ट है, ब्लड शुगर की जांच किस किस स्थितियों में स्थितियों में करनी चाहिए? आ, हमें कब करना चाहिए ब्लड शुगर टेस्ट? फर्स्ट है भोजन से पूर्व एवं भोजन के एक से दो घंटे पश्चात, मतलब भोजन से पहले करना चाहिए, भोजन करने से पहले पेशेंट के। भोजन अगर कर लिया है पेशेंट तो उसके एक दो घंटे बाद करनी चाहिए। रात्रि में भोजन से पहले, रात को भोजन करने से पहले पेशेंट के। नेक्स्ट मध्य रात्रि में। नेक्स्ट है व्यायाम करने से पहले। किसी भी बीमारी अथवा तनाव की स्थिति में, कोई भी बीमारी अगर पेशेंट को है या उसको कोई टेंशन है तो उसकी स्थिति में करना करना चाहिए हमें। नेक्स्ट है दवा या इंसुलिन बदलने से पूर्व, कोई भी दवा में पेशेंट की या इंसुलिन बदलने से पूर्व हमें करना चाहिए, क्योंकि हमें जब ब्लड शुगर का लेवल पता चलेगा तभी हम उसके हिसाब से दवा और इंसुलिन दे सकते हैं पेशेंट को। नेक्स्ट है भोजन से पहले, भोजन से पहले करना चाहिए। नॉर्मल वैल्यू क्या होती है ब्लड शुगर की? आ, समय और औसत स्तर, मतलब स्तर लेवल क्या होना चाहिए नॉर्मल किस समय में। फास्टिंग दो टाइप के होते हैं, फास्टिंग और पोस्ट प्रैंडियल। फर्स्ट है फास्टिंग, मतलब प्रातः काल भूख पेट, भूखे पेट, उसमें कितना होना चाहिए नॉर्मल लेवल ब्लड शुगर का? सत्तर से एक सौ दस एम जी पर डी एल। और खाने के दो घंटे बाद मतलब मतलब पोस्ट प्राइंडियल में कितना लेवल होना चाहिए? One forty M G per D L. इतना नॉर्मल लेवल होता है ब्लड शुगर का। Thank you class.